नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं RPS समाचार तो चले शुरात करते हैं आज की बड़ी खबर से दिल्ली NCR समेत उतर भारत में और बड़े की ठंड बर्फवारी को लेकर क्या है IMD का पूर्वा नुमान मौसम विभाग की माने तो आज राष्टी राजधानी दिल्ली में नियूंतम तापान 6 डिगरी और अधिक्तम तापान 25 डिगरी तक रह सकता है ठंड का असर NCR के हित्रों में भी दिखाई देगा राष्टी राष्टी राष्धानी दिल्ली समेत उत्तर भारत में ठंड का असर देखने को मिल रहा है रहिवार को दिल्ली NCR में सुबह से धुन्द दिखाई दी रही है इस बीच मौसम विभाग ने राजधानी दिल्ली समेथ उत्तर भारत में सीत लहर को लेकर अलट जारी कर दिया है उत्तर भारत के कई राजियों में सनिवार साम सही तापमान में गिरावट दर्ज की गई है आपको बता दें कि सनिवार को दिल्ली की वायू की गुडवत्ता खराप स्रेडी में दर्ज की गई है इसके अलावा राजधानी दिल्ली का नियुंतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है जो इस मौसम का सबसे कम तापमान है यूपी बिहार में भी बढ़ेगी ठंड वही मौसम विभाग ने यूपी बिहार में ठंड बढ़ने की संभावना जताई है मौसम विभाग की अनुसार उत्तर प्रदेश में अगले कुछ दिनों में ठंड बढ़ेगी जिसके कारण उत्तर प्रदेश के कई जिलों का तापमान भी गिर सकता है लखनो में यून्तम तापमान नौ और अधिक्तम तापमान 24 जिगरी तक रह सकता है मौसम विभाग ने बिहार में कोहरे के रहने की उमीद जता है मौसम विभाग की माने तो कोहरे के कारण पिहार में तापमान गिर सकता है पहाडी शेत्रों में कैसा रहेगा मौसम मौसम विभाग ने बताया कि पहाडी शेत्रों में अभी भारी बर्फवारी के लिए इंतजार करना पड़ सकता है मौसम विभाग के मुताविक पहाडों में ठंड बढ़ेगी लेकिन बफवारी की संभावना कम ही है बता दे कि हिमाचल प्रदेश उत्रा खंड जम्मु कस्मीर और लदाक में मौसम साफ बने रहने की संभावना है मौसा विभा के मुताविक पंजाब उत्री राजिस्तान वे हिमाचल प्रिदेश में आज सीत लेर चल सकती है जिसे यहां ठंड और बढ़ेगी इसके अलावा तमिल नाडू कुछ हिस्सों में 19 दिसम्मर से बारिस की गतिविदियों का अनुमान लगाये गया है साथ ही मद्द प्रिदेश 36 गड़ में भी ठंड के बढ़ने की संभावना चताई गई है रिपोर्ट RPS समाचार टीम